हेले स्टूडेंड कैसे हैं आप सब एक बार पुनासी कोचिंग क्लासेस पर स्वगात हूँ उम्मीद करता हूँ आप सब बच्छे होंगे मस्त होंगे बहतर होंगे आपकी पढ़ाई बहतर चल दियोगी बच्छो क्लास टुल्द कमिस्टी नसे एर टी चैप्टर फूर चल जिसमें डी और एफ ब्लाक के इलिमेंट्स के बारे में बताया गया है जिसमें आज का टोपिक है बच्छो लेंथिनेट संकुचन किसे कहते हैं लेंथिनेट संकुचन का प्रभाव कहा है समझाईए काफी इंपोर्टेंट कोश्चन है बोर्ड एक्जाम के लेवल से बच् देखेंगे तो एक लाइन में क्लियर हो जाएगा लेंथे नाइड के परमाडू क्रमांग के बढ़ने के साथ साथ उनके परमाडू आइनों के आकार में कमी होती है इसे ही लेंथिनेट संकुचन कहते हैं जैसे आप लोगों ने पढ़ा होगा बच्छो की बाएं से दाएं में कमी होती है आकार में कमी होती है उसके त्रिज्जा में कमी होती है इसके पीछे का रीजन क्या है इसके पीछे का कारण क्या है सबसे पहले मैं आपको बता दू कि जो लेंथेनेट समू कहां से उस्टार्ट होता बच्छो तो लेंथेनम के बाद से लेंथेनम के बाद के तीन इलेक्टरान बसते हैं तो 5D1 होता बच्चो और 6S2 इलेक्टरान ठीक है यहाँ पर क्योंकि परमाड़ क्रमा किसका संत्यामन होता है यदि मैं आपसे कहा दू बच्चो कि तीन इलेक्टरान यह दे दे थ्री पास्टिव तो यह आएन के बस्था में हो गया यह आपका सिधा परमाड़ हो गया और यह आएनी तबस्था में हो गया ठीक है ऐसे ही जब सारे के सारे जो भी हमारे पास एलेमेंट्स हैं वो जब तीन इलेक्टरान दे देते हैं तो उनमे के बाद के चवधे तत्तों आपके क्या है लेंथे नेट कहलाते हैं इसके बाद आता बच्चों सीरियम ये आपका सीरियम है परमानुत क्रवां किसका अंठामन है लेकिन जब ये थ्री पास्टी वबस्था में होता है तो एक लेक्टरान आपका किस में चला जाएगा एन थ्री पास्टी में तो यहां पर दो इलेक्टरान हो जाएगा और ऐसे ही लेक्टरानों की संख्या बढ़ती जाती है अब भी चीज़ें समझ में नहीं आ रही है फिर से समझो अब मैं आपसे कहता हूं बच्चों कि आयन के वस्था में या किसी भी परमान में जब बाएं स दाएं चलते हैं तो यह आपका मा लीजे पास्टी टर्मिनल है इसका पहला कोस है बच्चों यह दूसरा कोस है फिर आपका यह तीसरा कोस है फिर आपका चौथा कोस है टोटल छे कोस होते हैं यह आपका पांचमा है फिर आपका यह छटा कोस है ठीक है यह छे कोस है ठीक है और यह वाला है N-2 वाकोस है अब देखो जब हम 20 से दाय चलते हैं तो इनमें इलेक्टरान की संक्या बढ़ती है इसे में इलेक्टरान बढ़ते जाते हैं पहले एक इलेक्टरान रहता फिर दो इलेक्टरान हो जाता है फिर तीन इलेक्टरान फिर चार इलेक्टरान पांच इलेक्टरान छे इलेक्टरान साथ इलेक्टरान आठ इलेक्टरान नौ इलेक्टरान और अधिक्तम कितने इलेक्टरान हो सकते हैं अप में बच्चो अधिक्तम 14 इलेक्टरान हो सकते हैं तो जब इलेक्टरान की संख्य लगातार बढ़ती है तो ये नाविक में धानाबेस भी बढ़ता है जब धानाबेस बढ़ता है तो बच्चो धानाबेस और रिनाबेस की बीच आकर्षनबल प्रवाल होता है और यही आकर्षनबल प्रवाल होता है तो आकार में थोड़ी से कमी होती है अपनी और खीचने की कोसिस करते हैं भाई जहां आकर्षन ज़्यादा होगा ठीक है तो क्या करेंगे आकार में थोड़ा सा संकुचन आएगा और यही आकार में संकुचन होना बच्चो क्या कहलाता है लेंधिनेट संकुचन जैसे हमने कहा कि जब बाएंज सेसेशेदाएं चलते हैं बाएंज सेसेदाएं कैसे जैसे आपका पहले serium है, फिर आपका है presseodiamium है, neodiamium है बच्चो फिर आपका nd neodiamium है फिर होता है 4 होगा हमने 20 सौच लिया था फिर आपका प्रुमीथ्यम क्या समीरियम है फिर आप नाभी का अकर्षनबल बढ़ता जाता है और नाभी का अकर्षन बल इदि बढ़गए तो कहीं न कहीं उसके आकार में क्या आएगी कमी आएगी और यही कमी आपके परमाड को संकुचित करती है और जिसे ही हम कहते हैं लेंथिनेट संकुचन देखो बच्चो पहले परिभासा लिखना है तो लेंथिनेट के परमाड करमांग में बढ़ने के सांसाद उनके परमाड वे में और आयनों के आकार में कमी होना आयन की अवस्था मैंने बता दिया कि तीन इलेक्टरांट दे दिया तो आयन के अवस्था में हो जाता है तो भई साब मैंने कहा उसके परमाडू के आकार और आयनों के आकार में कमी होना लेंथिनेट संकुचन कहलाता है इसके पीछे का रीज संकुचित हो जाता है ठीक बच्चो ये चीज होता है अब जैसे इसका प्रभाव पूछा जाता है लेंटेनेट संकुचन का प्रभाव काफी महात्पूर है तो को इसमें कुछ है नहीं है इसमें कुछ नहीं है ना तो आपको इसका प्रभाव त्रिज्जा याद करना किसी का 12th label से पढ़ रहे हो ना एकदम जितना मैं करा रहा हूं उतना यदियाप कर रहे हो तो बहुत है बच्चो समझ रहे ना तो lengthenide संकुचन का प्रभाव में पहला प्रभाव है lengthenide के गुणों में परिवर्तन कहने का मतलब जब हम lengthenide का संकुचन देखते हैं तो कहीं न कहीं कह सारे lengthenide में क्या समानता आ जाती बच्चो क्या जाती है समानता आ जाती है और जब समानता आ जाती है तो उनको फिर प्रथक करना बहुत ही कठीन हो जाता है जैसे माली जे आकार में कमी आती है आकार थोड़ा सा भिंद भिंद होता कहीं न कहीं आकार थोड़ा सा क्या होता भिन भिन होता जब आकार भिन भिन होता तो उनकी गुण में क्या होगी थोड़ा सा अलग अलग होती और जब गुण में समानता होगी बच्चो तो यहां पर चौदह तत्यों के आकार में जब अधी गंतर नहीं रहता है तो गुण एक जैसे दिखाजने लगते जिससे उन्हें प्रथा करना थोड़ा सा कठीन हो जाता है प्रथा करना आसान नहीं होता अब जैसे इसके प्रभाव में ये भी है येसे आपका स्रेंडी होता है ना 4D और 5D संक्रमन स्रेंडी दोनों तत्यों की त्रिज्जाएं समान हो जाती है अब आप कहोगे सर ये डीव गाला कहां से भंडा आ गया तो मैं आपसे बताता हूँ ये जो आपका 3D पहले आपका क्या होता बच्छो 3D फिर ये 4D फिर आपका 5D यहीं नहीं होता है 3D 4D 5D तो समझेगा आकार में ब्रद्धी होती है लेकिन ये जो 5D स्रेंडी होता है इसी में होता है लेंधेनम समूँ ठीक है ये 5D स्रेंडी होता है इसी में 14 तत्यों लेंधेनम समूँ के होते हैं तो चुकि आप लोगों को पता है कि इस लेंधेनम समूँ में आकार में कम ही आती है तो लगबग 4D स्रेडी के समान हो जाता है तो कहीं न कहीं लेंथेनाइट संकुचन के कार्ण 4D और 5D स्रेडी में दोनों में त्रिज्जा की समानता हो जाती है ठीक है यह इसके प्रभाव हैं बच्चो कि जैसे यह आकार में कम ही आती है तो मैंने आपको क्या कहा भाई थोड़ा समझने कोसिस करो मैंने यह कहा कि आपका होता है 3D, 4D, 5D, 6D इसमें ही लेंथेनम के बाद की 14 तर्तो आते हैं इसमें एक्टिनियम के बाद की 14 तर्तो आते हैं अब जैसे उपस नीचे चलते हैं तो आकार में ब्रद्धी होती है क्योंकि कोस की संख्या बढ़ते हैं लेकिन इसमें क्या हो जाती है संगुचन इस संगुचन के करण 4D और 5D दोनों की जो त्रिज्जाएं लगबख समान आकार की हो जाती है तो आपको मुख रूप से 2 तयार करना है पहला लेंथेनेट के गुड़ों में परिवर्तन लेंथेनेट संगुचन के करण इनके रासानी गुड़ों में बहुत कम परिवर्तन होता है अताहां इने सुद्ध आवस्था में प्राप्त करना अतन्त कठीन हो जाता है जो भी elements होते हैं उनके आधार पर भाई अपने आप में समानता दर्स आते हैं लेकिन दूसरे से तो कहीं न कहीं भिन हो जाते हैं यह चीज बताया गया तो दो प्रभाव आप लोग तयार कर सकते हैं और एक ऐसा भी लिख सकते हो कि भाई 4D और 5D स्रेणी के संगमण तत्रों में तरिज्जाओं की समानता हो जाती है 4D जो स्रेणी है और 5D lengthenate संकुचन के कारण इनके तरिज्जाओं लगबग समान हो जाती है तो इतना आपको तयार करना ज्यादा लंबा चोड़ा है नहीं उम्मीद करता हूं कि आप लोग समझ गया होंगे lengthenate संकुचन क्या कहलाता है 12th के लेबल से इतना काफी है अपको यह थोड़ा सा extra लेबल पड़ेगा भाईया तो अभी तुम्हें 12th लेबल ही पढ़ाता हूं लेकिन आप लोग विद्वत तयारी बस करते चलें ओके आज के लिए इतना ही वीडियो पसंदत लाइक करके शेयर करतें डिस्क्रिप्शन पर आयप का लिंक मिल जाएगा शिव कोचिंग क्लासस के नाम से प्ले इस्टोर से आप डाउनलोड कर सकते हैं इसका यदि होट्स अप में नोट्स लेना है तो कंटेक्ट नमर मैं दे दूँगा आपको 96-89-99-49 इस नमर पर आप कंटेक्ट रेव के नोट्स ले सकते हैं आज के लिए इतना ही मिलते हैं गरी वीडियो के साथ बच्चो जय हिंद बंदे मातरम